नमस्कार, मैं विराट कोडी, आज आपसे एक भारतिय खिलाडी के तौर पे नहीं, पर एक भारतिय नागरी के तौर पे बात कर रहा हूं, जो कुछ मैंने पिछले कुछ दिनों में देखा, लोगों की भीड, सडकों पे, जुन में गुंते लोग, कर्फ्यू का पालन ना करन यह सब देखके मुझे ऐसा लगा कि हम इस लड़ाई को बहुत ही साधारन तरीके से देख रहे हैं, और यह लड़ाई उतनी साधारन नहीं है, जितनी हम लोगों को दिखती है, हम लोगों को महसूस होती है, तो मेरी सबसे यही एक रिक्वेस्ट है आज, कि प्लीज, प्ली दिये हैं, जो भी चीज़ें करने को दिये हैं, उसको प्लीज, प्लीज, बहुत इमानदारी से, पूरी इमानदारी से फॉलो करें, यह सोचें कि अगर आपके परिवार में किसी को भी, कोई भी प्रॉब्लम हो जाए, आपकी लापरवाई के वाज़े से, तो आपको कैसा म अगरिक होके अपनी जिम्मेदारी पूरी निभाए, मस्ती मजाग करने के लिए रोडों पे निकलना, इस महौल का फाइदा उठाना, मेरी नजर में अपने देश से इमानदारी नहीं है, तो अभी मैं आप लोगों के साथ मिलकर ये चीज ठीक होने देखना चाहता हूं, और मैं आप लोगों से बिंती करता हूं कि प्लीज, जो भी सरकार हमें कहरे ये करने को, उस चीज का पूरा पालन करें, जैहिए.